हमें दो शताब्दियों की गुलामी को याद करना होगा। हमारे पुरखों ने अपनी जान दांव पर लगाकर फिरंगी सरकार के खिलाफ बगावत का झंडा बुलंद किया था। उनका त्याग और बलिदान देश की भावी पीढ़ियों का जीवन खुशहाल बनाने के लिए था। हमारा कर्तव्य है कि उनके सपनों को साकार करें और उनके स्मृतियों को चिरस्थायी बनाएं। अमर शहीदों गैंद सिंह, वीर नारायण सिंह, मंगल पांडे, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां, रानी लक्ष्मीबाई, रानी अवंतीबाई लोधी जैसे हजारों विभूतियों की शहादत हमें देश के लिए सर्वोच्च बलिदान की प्रेरणा देती रहेगी। स्वतंत्रता संग्राम और आज़ाद भारत को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, लाल बहादुर शास्त्री, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, सरदार वल्लभ भाई पटेल, लाल बाल पाल, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जैसी विभूतियों ने राष्ट्रीय स्तर पर नेतृत्व दिया था। वहीं वीर गुंडाधुर, पंडित रविशंकर शुक्ल, ठाकुर प्यारेलाल सिंह, बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव, डॉक्टर खूबचंद बघेल, पंडित सुंदरलाल शर्मा, डॉक्टर ई राघवेंद्र राव, Kranti Kumar, barrister Chhedilal, Lochan Prasad Pandey, Yati Yatanlal, doctor Radhabai, Pandit Vaman Rao Lakhe, Pandit Mahant Lakshmi Narayan Das, Anantram Barchhiya, Maulana Abdul Rauf Khan, Hanuman Singh, Rohinibai Parganiya, Kektibai Baghel, Shrimati Belabai, Indru Kewat, Udayram Verma, Khilawan Singh Baghel, Ghasiya Mandal जैसे अनेक स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने राष्ट्रीय आंदोलन में छत्तीसगढ़ की सक्रिय भागीदारी सुनिश्चित की थी। मैं इन सभी को सादर नमन करता हूं। देश की एकता और अखंडता, संविधान व लोकतंत्र के प्रति आस्था को बचाए रखना एक चुनौती थी और इसके लिए हमारे देश की सेनाओं व सुरक्षा बलों के जवानों ने शहादत दी है। मैं उन अमर शहीदों को भी सादर नमन करता हूं।
इस अवसर पर मैं राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के आखिरी वसीयतनामे का उल्लेख करना चाहूँगा। उन्होंने कहा था, भारत ने राजनीतिक स्वतंत्रता तो प्राप्त कर ली है, लेकिन उसे अभी शहरों और कस्बों से भिन्न अपने सात लाख गांवों के लिए <coughs> सामाजिक, आर्थिक और नैतिक स्वतंत्रता प्राप्त करना बाकी है। आज देश के सामने अनेक चुनौतियां हैं। कृषि व वन भूमि का कम होना, पर्यावरण संतुलन, प्रदूषण, बीमारियों, महंगाई, बेरोजगारी आदि से लोगों का जीवन संकटमय हुआ है। हमने पुरखों की सीख और माटी की संस्कृति का सम्मान करते हुए कृषि तथा वन उत्पादों, परंपरागत ज्ञान, आधुनिक साधनों व रणनीतियों के माध्यम से ग्रामीण अर्थव्यवस्था को मजबूत बनाने का रास्ता चुना। मुझे गर्व है, हम आज़ादी की पचहत्तरवीं सालगिरह के अवसर पर देश और दुनिया के सामने बापू के सिद्धांतों और विचारों के अनुरूप कार्य करने में सफल हुए हैं। इसमें प्रकृति सम्मत विकास, हर व्यक्ति को गरिमा, न्याय व बराबरी के अवसर देने वाली योजनाएं और कार्यक्रम शामिल है। हमने न्याय योजनाओं की जो पहल की थी, उसे निरंतर आगे बढ़ाने की के लिए संकल्पबद्ध हैं। यही वजह है कि राजीव गांधी किसान न्याय योजना अब तीसरे वर्ष में प्रवेश कर चुकी है और इससे लगभग तेरह हजार करोड़ रुपए की राशि किसानों को दी जा चुकी है। इस तरह एक सीजन में किसानों को प्रति एकड़ नौ हजार रुपये की आदान सहायता देने वाला देश का पहला राज्य हमारा छत्तीसगढ़ है। गोधन न्याय योजना भी तीसरे वर्ष में प्रवेश कर चुकी है। इसके अंतर्गत अब तक गोबर विक्रेताओं, गौठान समितियों व स्व सहायता समूहों को तीन सौ बारह करोड़ रुपए दिए जा चुके हैं। देश में रासायनिक खाद की कमी और मूल्य वृद्धि के परिदृश्य में हमारे गौठान में निर्मित जैविक खाद अब एक बेहतर विकल्प बन रही है। किसानों की सिंचाई कर माफी की पहल में भी विस्तार किया गया है और सत्रह लाख से अधिक किसानों के तीन सौ बयालीस करोड़ रुपए की राशि माफी की जा चुकी है। किसानों को चार वर्ष पहले मात्र तीन हजार छह सौ बयानवे करोड़ रुपये कृषि ऋण के रूप में प्राप्त हुआ था। हमने इस वर्ष लक्ष्य बढ़ाकर छह हजार पाँच सौ करोड़ रुपया कर दिया है, जिससे लगभग पचहत्तर प्रतिशत अधिक राशि ब्याज मुक्त ऋण के रूप में कृषि क्षेत्र में आएगी।
राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना अपने दूसरे वर्ष में प्रवेश कर चुकी है और इसके तहत अब तक पात्र हितग्राहियों को दो सौ तेरह करोड़ रुपए की राशि दी जा चुकी है। मैंने घोषणा की थी इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक लंबित सभी कृषि पंपों को ऊर्जीकृत कर कर कार्य शीघ्र पूरा कर दिया जाएगा और मुझे यह कहते हुए खुशी है कि हमने पैंतीस हज़ार एक सौ इक्यावन कृषि पंपों को ऊर्जीकृत करते हुए एक नया कीर्तिमान बना लिया है। अब बीस हज़ार पाँच सौ पचास नए पंप कनेक्शनों का कार्य इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस तक पूरा करने का लक्ष्य है। हमने खेती को लाभ का जरिया बनाने का वादा भी निभाया है। लगातार बढ़ते हुए इस वर्ष धान खरीदी अंठानबे लाख मीट्रिक टन के सर्वोच्च शिखर पर पहुंची है, जो चार वर्ष पूर्व मात्र सत्तावन लाख मीट्रिक टन थी। धान बेचने वाले किसानों की संख्या भी अब बढ़कर इक्कीस लाख सतहत्तर हजार से अधिक हो गई है, जो पहले मात्र बारह लाख छह हजार थी। इस तरह हमारे प्रयासों से धान बेचने वाले किसानों की संख्या नौ लाख इकहत्तर हजार बढ़ी है। प्रदेश में धान के अलावा अन्य अनाजों का उत्पादन बढ़ाने के लिए भी अनेक उपाय किए गए हैं, जिसके कारण अनाज उत्पादन के क्षेत्र में छत्तीसगढ़ न सिर्फ स्वावलंबी हुआ है, बल्कि प्रदेश में कुल आवश्यकता का दो सौ सत्तर प्रतिशत अधिक अनाज उत्पादन हुआ है। फसल विविधीकरण की गति बढ़ाने के लिए टी कॉफी बोर्ड का गठन किया गया है। दलहन तिलहन का उत्पादन बढ़ाने के लिए हमने बहुत से कदम उठाए हैं। इस वर्ष से दलहन फसलों की खरीदी भी समर्थन मूल्य पर की जाएगी। खरीफ दो हज़ार इक्कीस में धान के बदले सत्रह हज़ार पाँच सौ उनतालीस एकड़ क्षेत्र में दलहन, तिलहन एवं दो सौ चालीस एकड़ में वृक्षारोपण किया गया है। रबी दो हज़ार इक्कीस बाईस में ग्रीष्मकालीन धान का रकबा पंचानवे हज़ार हेक्टेयर कम करते हुए बयालीस हज़ार हेक्टेयर क्षेत्र में मक्का एवं शेष रकबे में दलहन, तिलहन, साग सब्जी की फसलें लगाई गई है। खरीफ दो हज़ार बाईस में धान के पाँच लाख हेक्टेयर क्षेत्र को दलहन, तिलहन एवं अन्य उद्यान की फसलों से प्रतिस्थापित कर, करने का लक्ष्य रखा गया है। प्रदेश में लघु धान्य फसलों को प्रोत्साहित करने के लिए छत्तीसगढ़ मिलेट मिशन का गठन किया गया है। कोदो, कुटकी, रागी का न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित कर इसकी खरीदी करने वाला देश का पहला राज्य छत्तीसगढ़ है।
सुराजी गांव योजना अत्यंत महत्वाकांक्षी पहल है, जिससे छत्तीसगढ़ को स्वावलंबी ग्रामीण अर्थव्यवस्था वाला राज्य बनाने, भूजल संरक्षण व रिचार्जिंग को बढ़ाने और कृषि भूमि को जहरीले रसायनों से मुक्त दिलाते हुए जैविक खेती में मदद मिल रही है। नरवा योजना से विभिन्न नालों में निन्यानवे लाख से अधिक संरचनाओं का निर्माण किया गया है, जिससे उपचारित क्षेत्र में भूजल स्तर में तीस प्रतिशत तक की वृद्धि हुई है। वहीं नालों में पानी की उपलब्धता भी दो माह से अधिक रहने लगी है। गरवा योजना में पहले हमने गौठानों को गौठानों के विकास पर जोर दिया। अब तक आठ हजार चार सौ आठ गौठानों को विकसित किया जा चुका है, जो रोका छेका अभियान के साथ आर्थिक सांस्कृतिक गतिविधियों के केंद्र बने हैं। गोबर से बिजली बनाने के लिए भी भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के साथ प्रौद्योगिकी साझा करने हेतु एम ओ यू किया गया है। गोबर से ऑयल पेंट तथा अन्य उत्पाद बनाने की दिशा में भी बहुआयामी पहल की जा चुकी है। गौठानों को आजीविका केंद्र के रूप में विकसित करने हेतु हम ग्रामीण आजीविका पार्क अर्थात रूरल इंडस्ट्रियल पार्क प्रारंभ करने जा रहे हैं। इसका उद्देश्य ग्रामीण गरीब परिवारों के लिए आजीविका के माध्यम से अतिरिक्त आय के साधन बनाना है। गांधी जयंती दो दो अक्टूबर दो हज़ार बाईस के अवसर पर इसका शुभारंभ किया जाएगा और प्रथम वर्ष में तीन सौ ऐसे पार्क स्थापित कर दिए जाएंगे। अब एक कदम और आगे बढ़ाते हुए हमने चार रुपये प्रति लीटर की दर से गौमूत्र खरीदी की योजना भी शुरू कर दी है, जो रासायनिक पेस्टिसाइड के मुकाबले एक बेहतर विकल्प है। बड़ी योजना अंतर्गत प्रति गौठान एक से डेढ़ एकड़ तक भूमि चिन्हांकित की गई है और अभी तक तीन लाख से अधिक बाड़ियां विकसित की जा चुकी है। राज्य के बम्पर धान उत्पादन को किसानों की शक्ति बनाने के लिए हमने राज्य की जरूरतें पूरी होने के बाद शेष धान से बायोएथेनॉल के उत्पादन की योजना बनाई है और सत्ताईस निवेशकों के साथ एम यू भी किया गया है। विकास खंडों में फूड पार्क बनाने की योजना के तहत अभी तक एक सौ बारह स्थानों पर भूमि चिन्हित की जा चुकी है और इसमें से बावन विकास खंडों में लगभग छह सौ इक्कीस हेक्टेयर भूमि का हस्तांतरण उद्योग विभाग को कर दिया गया है। परंपरागत कौशल के वैल्यू एडिशन के लिए हमने सी मार्ट की स्थापना का वादा भी निभाया है। इससे बुनकरों, कारीगरों, शिल्पकारों तथा स्व सहायता समूह के स्थानीय उत्पादों की बिक्री हेतु उचित बाजार मिलेगा। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना को हम ग्रामीण अंचलों में मजदूरी से जीवन यापन करने वाले परिवारों के जीवन रेखा मानते हैं। मुझे खुशी है कि वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में हमने लेबर बजट के विरुद्ध मांग के आधार पर लक्ष्य से एक सौ आठ प्रतिशत तक अधिक मानव दिवस रोजगार सृजित किए। मनरेगा से हर जिले में कम से कम पचहत्तर अमृत सरोवर निर्मित करने का लक्ष्य था। हमने उससे अधिक दो हज़ार सात सौ नौ अमृत सरोवर निर्मित किए हैं। गौठानों के निकट मछली पालन के लिए एक हज़ार आठ सौ उनसठ तालाब स्वीकृत किए गए हैं, जिसमें से एक हज़ार तीन सौ अट्ठारह पूर्ण कर लिए गए हैं। मैंने मनरेगा को शहरी क्षेत्र के लिए भी लागू करने का अनुरोध भारत सरकार से किया है। हमने श्रमिकों को न्याय दिलाने के लिए भी कई कदम उठाए हैं। मुख्यमंत्री नोनी सशक्तिकरण योजना का लाभ तीन हजार से अधिक हितग्राहियों को, मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक निःशुल्क कार्ड योजना का लाभ अट्ठासी हजार से अधिक हितग्राहियों को मिला है। मुख्यमंत्री सियान श्रमिक योजना के तहत निर्माण श्रमिकों को पात्रता अनुसार दस हजार रुपये, श्रम कल्याण मंडल में पंजीकृत श्रमिक परिवारों के बच्चों को शैक्षणिक छात्रवृत्ति के रूप में तीस हजार रुपये तक राशि, मेधावी शिक्षा पुरस्कार योजना के तहत एक लाख रुपये तक की राशि, खेल कूद प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत एक लाख पचास हजार रुपये तक की राशि देने का प्रावधान किया गया है। पूर्व में आम जनता के साथ ठगी करने वाले चिटफंड कंपनियों के खिलाफ हमने ठोस कार्रवाई करते हुए छह सौ बाईस पदाधिकारियों को गिरफ्तार किया है। माननीय न्यायालयों द्वारा लगभग छप्पन करोड़ रुपए की संपत्ति की नीलामी का आदेश दिया जा दिए जा चुके हैं, जिसमें से बत्तीस करोड़ रुपए की राशि नीलामी से प्राप्त हुई और अट्ठाईस हजार से अधिक निवेशकों को लगभग अट्ठारह करोड़ रुपए लौटाए जा चुके हैं। नीलामी से प्राप्त शेष राशि भी निवेशकों को लौटाने का कार्य प्रगति पर है। ऐसे अन्य कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई भी जारी है। आदिवासियों को विभिन्न तरीकों से न्याय देने के उपाय किए गए हैं। अदालतों में लंबित विभिन्न प्रकार के एक हजार दो सौ पचहत्तर प्रकरण वापस होने से उनके सम्मानजनक रिहाई तथा घर वापसी हुई है। निरस्त वन अधिकार दावों की समीक्षा करते हुए ऐसे मामलों में आदिवासियों तथा अन्य परंपरागत वन निवासियों को उनके काबिज भूमि के अधिकार देने का वादा हमने निभाया है। अनुसूचित जनजाति तथा परंपरागत वन निवासियों को अभी तक पाँच लाख तीन हजार नौ सौ तिरानवे व्यक्तिगत, सामुदायिक तथा वन संसाधन अधिकार पत्र दिए जा चुके हैं, जिसके तहत अड़तीस लाख पचासी हजार नौ सौ हेक्टेयर भूमि की अधिमान्यता पत्र वितरित किए गए हैं। हमने तेंदुपत्ता संग्रहण पारिश्रमिक दर दो हजार पाँच सौ रुपये प्रति मानक बोरा से बढ़ाकर चार हजार रुपये किए हैं।
पूर्व में सिर्फ सात लघु वनोपज के समर्थन मूल्य पर खरीदी की जा रही थी। हमने पैंसठ लघु वनोपजों के समर्थन मूल्य पर खरीदी प्रारंभ की है। विगत तीन वर्षों में देश में समर्थन मूल्य पर हुई कुल लघु वनोपज खरीदी का पचहत्तर प्रतिशत हिस्सा छत्तीसगढ़ में क्रय क्रय किया गया, जो एक गौरवपूर्ण उपलब्धि है। इसे वनाश्रित परिवारों को करोड़ों रुपए के अतिरिक्त आय प्राप्त हुई है। आदिवासी संस्कृति के संरक्षण एवं संवर्धन हेतु देवगुड़ी व गोटुल स्थानों का पुनर् स्थलों का पुनरुद्धार किया जा रहा है। नक्सली गतिविधियों से बाधित और बंद हुई दो सौ साठ शालाओं का संचालन पुनः प्रारंभ किया गया है। विशेष पिछड़ी जनजातियों के नौ हजार छह सौ तेईस युवाओं को सरकारी नौकरी देने की घोषणा भी मैंने की है, जिसे शीघ्र पूरा किया जाएगा। मुझे कहते हुए खुशी है कि हमने आदिवासियों के हित में वर्षों से लंबित पेशा अधिनियम के अंतर्गत नियम बनाने का काम पूरा कर इसे लागू कर दिया गया है, जिससे ग्राम सभाओं की शक्ति और बढ़ेगी और उन्हें जल जंगल जमीन के बारे में खुद फैसला लेने का अधिकार होगा। मेरा मानना है कि हमारे पुरखों ने देश को आज़ाद कराने की जो अवधारणा विकसित की थी वह बहुत व्यापक थी। उसमें सबसे प्रमुख तत्व न्याय दिलाना ही था। इसलिए हमने आर्थिक, सामाजिक क्षेत्रों के साथ ऐसे हर उपाय किए हैं जिससे समाज के हर वर्ग को गरिमा के साथ जीने का अवसर मिले, उनके विकास के बंद बंद रास्ते खुलें, जटिल न्याय प्रक्रियाओं के बंधन समाप्त हो, हर क्षेत्र में सुधार हो, जनता के संविधान सम्मत अधिकारों और सुविधाओं में निरंतर वृद्धि हो। शिक्षा के क्षेत्र में हमने सुधार के स्थायी उपाय किए हैं, जिसके तहत पहले चरण में चौदह हजार से अधिक शिक्षकों की स्थायी भर्ती का कार्य शुरू किया गया, जो अंतिम चरण में है। इसके अतिरिक्त दस हजार शिक्षकों की भर्ती की प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है। स्वामी आत्मानंद उत्कृष्ट विद्यालय योजना से स्कूली शिक्षा के क्षेत्र में नई क्रांति आई है। विगत वर्ष हमने इक्यावन स्कूलों से यह योजना प्रारंभ की थी, जो अब बढ़कर दो सौ उन्यासी स्कूलों तक पहुंच चुकी है। इसमें से बत्तीस स्कूल हिंदी माध्यम के हैं और दो सौ सैंतालीस स्कूलों में हिंदी के साथ अंग्रेजी माध्यम में भी शिक्षा दी जा रही है। इस वर्ष दो लाख बावन हजार छह सौ बच्चों ने इन स्कूलों में प्रवेश लिया है, जिसमें एक लाख तीन हजार बच्चे अंग्रेजी माध्यम तथा एक लाख उनचास हजार छह सौ बच्चे हिंदी माध्यम के हैं। इस योजना की सफलता को देखते हुए हमने निर्णय लिया है कि अधिक से अधिक स्कूलों को इस योजना के अंतर्गत लाया जाएगा।
आगामी शिक्षा सत्र के पूर्व चार सौ बाईस स्कूलों में यह योजना लागू होगी, जिनमें से दो सौ बावन स्कूल बस्तर एवं सरगुजा संभाग में होंगे और इनमें दंतेवाड़ा जिले के शत प्रतिशत शासकीय हायर हाई स्कूल एवं हायर सेकेंडरी स्कूल होंगे। अपना वादा निभाते हुए हमने नया रायपुर में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का बोर्डिंग स्कूल स्थापित करने की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी है। बच्चों को उनकी मातृभाषा में ही प्रारंभिक शिक्षा प्रदान करने के लिए हमने हिंदी के अलावा सोलह स्थानीय भाषाओं में तथा चार पड़ोसी राज्यों के भाषाओं में पाठ्य पुस्तकें प्रकाशित कराई है। निःशुल्क पाठ्य पुस्तक योजना के तहत कक्षा पहली से कक्षा दसवीं तक सभी शासकीय अशासकीय शालाओं तथा कक्षा आठवीं तक मदरसों के बच्चों को लगभग बावन लाख पाठ्य पुस्तकें प्रदान की जा रही है। नौवीं कक्षा में पढ़ने वाले एक लाख पचपन हजार छात्राओं को इस वर्ष निःशुल्क साइकिल देने का लक्ष्य रखा गया है। स्कूली शिक्षा को रोजगार मूलक बनाने के लिए उसका I T I के साथ समन्वय किया गया है, ताकि स्कूली शिक्षा और I T I प्रशिक्षित होने का प्रमाण पत्र एक साथ प्राप्त हो सके। इस योजना के तहत एक सौ चौदह हायर सेकेंडरी स्कूलों को जोड़ा जा चुका है। उच्च शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार के लिए एक हजार चार सौ उनसठ सहायक प्राध्यापकों, क्रीड़ा अधिकारियों और ग्रंथपालों की नियुक्ति की गई है। अतिथि व्याख्याताओं का मानदेय बढ़ाया गया है। सभी जिलों में कन्या महाविद्यालय खोलने के क्रम में मुंगेली में नया कन्या महाविद्यालय प्रारंभ कर दिया गया है। दुर्गम वन अंचलों में पी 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 मॉडल पर महाविद्यालय खोलने, उत्कृष्ट शासकीय महाविद्यालयों में मुक्त दूरवर्ती शिक्षा केंद्र की स्थापना, स्नातक स्तर पर चार वर्षीय डिग्री पाठ्यक्रम, बस्तर विश्वविद्यालय में आदिवासी लोक नृत्य एवं संगीत पर सर्टिफिकेट कोर्स प्रारंभ करने की पहल जैसे उपायों से उच्च शिक्षा का दायरा बढ़ाया जा रहा है, जिससे युवाओं को पढ़ाई पूरा करने के साथ बेहतर रोजगार के अवसर मिलेंगे। हमने युवाओं को सकारात्मक और रचनात्मक दिशा में आगे बढ़ाने के लिए छह हजार पाँच सौ अठारह से अधिक राजीव युवा मितान क्लब प्रारंभ कर दिए हैं, जिसका विस्तार सभी पंचायतों तथा नगरीय निकायों में किया जाएगा। राज्य की बेरोजगारी दर लगातार देश में न्यूनतम स्तर पर बनी हुई है, जो हमारी युवा कल्याण और रोज, रोजगार परक योजनाओं की सफलता का प्रमाण है। Centre for monitoring Indian economic द्वारा जारी किए आंकड़ों के अनुसार जुलाई में राज्य की बेरोजगारी दर मात्र शून्य दशमलव आठ प्रतिशत रही, जबकि देश के औसत बेरोजगारी दर छह दशमलव नौ प्रतिशत दर्ज की गई है। मैंने दो हज़ार मैंने छब्बीस जनवरी दो हज़ार बाईस को शासकीय कार्यालयों में पांच कार्य दिवस प्रति सप्ताह प्रणाली लागू करने की घोषणा की थी, जिसे तत्काल पूरा कर दिया गया है, जिससे हमारे कर्मचारी साथ ही अधिक ऊर्जा और उत्साह के साथ कार्य करने में सक्षम हुए हैं। इसी प्रकार हमने राज्य के शासकीय कर्मचारियों एवं उनके परिवारजनों के भविष्य की चिंता करते हुए उनकी लंबित मांग पूरी की और एक नवंबर दो हज़ार चार अथवा उसके पश्चात नियुक्त शासकीय कर्मचारियों के लिए नवीन अंशदायी पेंशन योजना के स्थान पर पुरानी पेंशन योजना को बहाल कर दिया है। हमने स्वास्थ्य सुविधाओं को जन जन तक पहुंचाने के लिए अनेक योजनाएं लागू की है। डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना, मुख्यमंत्री विशेष स्वास्थ्य सहायता योजना, मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना, निःशुल्क डायलिसिस कार्यक्रम, मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना, मुख्यमंत्री दाई दीदी क्लिनिक योजना, दीर्घायु वार्ड योजना के अंतर्गत तिरासी लाख से अधिक लोगों को स्वास्थ्य लाभ मिला है। प्रदेश को मलेरिया मुक्त बनाने के लिए विशेष अभियान से छह चरणों में मलेरिया की दर में चार दशमलव छह प्रतिशत से घटकर दशमलव दो एक प्रतिशत हो गई है। उच्च गुणवत्ता की जेनरिक दवाइयाँ तथा सर्जिकल सामान इक्यावन से बावन प्रतिशत तक छूट देने पर हमने Shri Dhanvantari generic medical store योजना के अंतर्गत नगरीय क्षेत्रों में एक सौ चौरासी दुकानें प्रारंभ कर दी है। जेनरिक दवाइयों के विक्रय से अब तक उन्नीस लाख लोगों को पैंतीस करोड़ रुपए की बचत हुई है। रियायती दर पर पैथोलॉजी जांच की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए प्रदेश में दस जिलों व तीन सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में हमर लैब प्रारंभ कर दिए गए हैं। विगत वर्ष प्रदेश में हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर स्थापित करने के लिए निर्धारित लक्ष्य के विरुद्ध हमने एक सौ सोलह प्रतिशत उपलब्धि हासिल की है और चार हजार पाँच सौ बारह ऐसे सेंटर स्थापित किए हैं, जिसके कारण छत्तीसगढ़ को देश में दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। टी बी मुक्त भारत अभियान में छत्तीसगढ़ को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। जगदलपुर व बिलासपुर में मल्टी सुपर स्पेशलिटी चिकित्सालय, बिलासपुर में राज्य कैंसर संस्थान, कोरबा, कांकेर तथा महासमुंद में नए चिकित्सा महाविद्यालयों की स्थापना हेतु राज्य शासन द्वारा समुचित बजट प्रावधान किया गया है। नवा रायपुर में भी अत्याधुनिक मल्टी सुपर स्पेशलिटी अस्पताल की स्थापना हेतु पच्चीस एकड़ जमीन चिन्हांकित कर दी गई है। कोरोना से बचाव के लिए टीके लगाने का काम हम काफ़ी तेज़ी से कर रहे हैं। अभी तक कुल चार करोड़ चौवालीस लाख पचहत्तर हजार टीके लगाए जा चुके हैं। मैं चाहूँगा कि आप सभी लोग कोरोना से बचाव के लिए पात्रता अनुसार टीका लगवाएं। वर्तमान में जो निःशुल्क बूस्टर डोज की सुविधा उपलब्ध है, उसका पूरा लाभ भी बड़ी संख्या में उठाएं।
हमने प्रदेश में सार्वभौम पी डी एस व्यवस्था लागू करने का वादा निभाया है। इस योजना के तहत हितग्राहियों की संख्या दो करोड़ साठ लाख हो गई है, जो वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार सौ प्रतिशत कवरेज है। आयरन फॉलिक एसिड युक्त फोर्टिफाइड चावल का वितरण दस आकांक्षी जिलों के साथ कबीरधाम व रायगढ़ जिलों में भी मध्याह्न भोजन व पूरक पोषण आहार योजना के तहत किया जा रहा है। वर्ष दो हज़ार चौबीस तक पी डी एस के अंतर्गत सभी जिलों में फोर्टिफाइड चावल का वितरण प्रारंभ कर दिया जाएगा। छत्तीसगढ़ में महिलाओं की सुरक्षा, पोषण और स्वास्थ्य को प्राथमिकता दी गई है। प्रदेश के इक्यावन हजार छः सौ चौंसठ आंगनबाड़ी केंद्रों में छब्बीस लाख महिलाओं तथा बच्चों को गर्म पका हुआ भोजन दिया जा रहा है। मुख्यमंत्री सुपोषण योजना से कुपोषित बच्चों की संख्या में अड़तालीस प्रतिशत की कमी आई है। योजना अवधि में अब तक दो लाख ग्यारह हजार बच्चे कुपोषण से मुक्त हुए हैं। नोनी सुरक्षा योजना के अंतर्गत तिरालीस हजार से अधिक बेटियों को लाभान्वित किया गया है। आंगनबाड़ी और प्राथमिक शाला के समन्वय से पाँच हजार से अधिक आंगनबाड़ी को बालवाड़ी के रूप में विकसित किया जा रहा है। स्वच्छता अभियान में छत्तीसगढ़ की भागीदारी और सफलता की मिसाल है। हमारे ठोस अपशिष्ट प्रबंधन मॉडल को विगत तीन वर्षों से लगातार राष्ट्रीय स्तर पर राज्य स्वच्छ सर्वेक्षण में प्रथम स्थान मिल रहा है। शहरी सुविधाओं में सुधार की दिशा में हमने शहरी क्षेत्र में पाँच हजार वर्ग फुट भूखंड के आवासों में ट्रस्ट then verify के सिद्धांत पर सीधे हितग्राहियों को भवन अनुज्ञा प्रदान करने का कार्य प्रारंभ किया है। नागरिकों को मानचित्र ऑनलाइन कंप्यूटर से जांच उपरांत एक क्लिक एवं एक रुपया में आवेदन शुल्क की अदायगी पर पूरे वैज्ञानिक प्रावधानों के साथ जारी किए जा रहे हैं। शहरों के पर्यावरण को स्वच्छ और हरा भरा बनाए रखने के लिए हमने इस वर्ष जन्माष्टमी के अवसर पर कृष्ण कुंज योजना शुरू करने का निर्णय लिया है, जिसके तहत सभी एक सौ सत्तर नगरीय निकायों में दो सौ छब्बीस एकड़ क्षेत्र में सांस्कृतिक महत्व के पौधों का रोपण किया जाएगा। आम जनता को घर पहुंच नागरिक सुविधाएं प्रदान करने के, के लिए शुरू की गई है। मुख्यमंत्री मितान योजना का लाभ चौदह नगर निगमों में पाँच हजार से अधिक लोगों को लाभ मिल चुका है। मोर जमीन मोर मकान, मोर मकान मोर चिन्हारी योजनाओं के जरिए हमने झुग्गी वासियों के लिए एक लाख से अधिक आवास का निर्माण पूर्ण कर लिया है। अब शहरी किराएदारों को भी मकान उपलब्ध कराने की दिशा में कार्रवाई की जा रही है।
हमने छोटे भूखंडों की खरीदी बिक्री से रोक हटाने का जो फैसला किया था, उसके सकारात्मक परिणाम मिले हैं। इससे लगभग तीन लाख पचपन हजार छोटे भूखंड के पंजीयन हुए, जिससे उनके परिवार के आर्थिक गतिविधियां शुरू हुई और अनेक लंबित कार्य संभव होने से परिवारों में खुशियां आई है। हमने जमीनों के गाइडलाइन दरों में तीस प्रतिशत की कमी, महिलाओं के पक्ष में रियायत, आवासीय भवनों के पंजीयन में रियायत, पंजीयन हेतु ऑनलाइन अपॉइंटमेंट जैसे अनेक सुधार किए, जिससे कोरोना के बावजूद प्रदेश में स्थायी संपत्ति का क्रय विक्रय बढ़ा और लक्ष्य से अधिक राजस्व प्राप्त हुई है। इससे हमारी सरकार के सुधारों के प्रति व्यवहारिक दृष्टि और उसे जन समर्थन मिलने की पुष्टि भी होती है। जनहित के लिए सुधारों के सिलसिले में अनधिकृत विकासों के नियमितीकरण हेतु नया कानून, आवासीय कॉलोनियों के विकास हेतु एकल खिड़की प्रणाली, सीजी आवास, प्रमुख शहरों के जर्जर भवनों के पुनर्विकास हेतु योजना, छत्तीसगढ़ गृह निर्माण मंडल की विशेष भाड़ा योजना में विधवा, शासकीय कर्मचारी, निगम मंडल के कर्मचारी, शासकीय अर्धशासकीय विभागों के संविदा कर्मचारी, सैनिक, भूतपूर्व सैनिक तथा स्वास्थ्य कर्मी को कुल देय ब्याज की राशि में दस प्रतिशत की छूट का लाभ भी मिलेगा। प्रदेश में उद्योग, व्यापार तथा कारोबार में वृद्धि को कानून व्यवस्था की बेहतर स्थिति तथा राज्य सरकार की सकारात्मक नीतियों का परिणाम माना जाता है। विगत साढ़े तीन वर्षों में छत्तीसगढ़ में दो हज़ार दो सौ तीस नई औद्योगिक इकाइयां स्थापित हुई है, जिसमें इक्कीस हज़ार चार सौ चौरानवे करोड़ रुपए तथा पूंजी निवेश का पूंजी निवेश हुआ है और लगभग इकतालीस हजार लोगों को रोजगार मिला है। खाद्य प्रसंस्करण की पाँच सौ दो इकाइयों में नौ सौ सत्तर करोड़ रुपए की पूंजी निवेश हुआ है। भारत सरकार द्वारा जारी स्टार्टअप रैंकिंग में छत्तीसगढ़ को स्टार्टअप इकोसिस्टम के विकास तथा सात सौ अड़तालीस स्टार्टअप इकाइयों के पंजीयन हेतु एस्पायरिंग लीडर का सम्मान मिला है। इसके अतिरिक्त विगत साढ़े तीन वर्षों में नए उद्योगों की स्थापना हेतु एक सौ सतहत्तर एम ओ यू किए गए हैं, जिसके माध्यम से लगभग नब्बे हजार करोड़ का पूंजी निवेश तथा एक लाख दस हजार लोगों को रोजगार देने देना प्रस्तावित है। इसमें से ग्यारह इकाइयों में एक हजार पाँच सौ तेरह करोड़ रुपए का पूंजी निवेश हुआ है। मुझे विश्वास है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल एवं lithium ion batteries, jute bag निर्माण प्रोजेक्ट जैसे नए क्षेत्र को विशेष निवेश प्रोत्साहन पैकेज देने का भी लाभ जल्दी मिलेगा।
हमने छत्तीसगढ़ी फिल्म उद्योग को बढ़ावा देने के लिए फिल्म सेल का गठन किया है। सिंगल विंडो पैनल सॉफ्टवेयर विकसित किया है, जिसके जिसमें निर्माता निर्देशक को समस्त विभागों से अनापत्ति प्रमाण पत्र प्रदान करने हेतु जिला कलेक्टर को अधिकृत किया गया है। मेरा मानना है शासन प्रशासन की सुविधाओं सुविधाएं आम जनता को व्यापक पारदर्शिता के साथ मिले तो यह तो यह भी न्याय है। हमने सूचना प्रौद्योगिकी आधारित नवाचारों से ऑनलाइन नागरिकों पर नागरिक सेवाओं पर जोर दिया है, जिसके कारण प्रदेश में ऑनलाइन नागरिक सेवाओं का उपयोग करने वाले लोगों की संख्या तीन सौ प्रतिशत से अधिक बढ़ी है और अंठानबे लाख से अधिक लोग लोगों ने ऑनलाइन शासकीय सेवाओं का लाभ मिला है। परिवहन से संबंधित सेवाओं का वास्ता अधिकांश लोगों से होता है। हमने लर्निंग लाइसेंस, यात्री वाहनों के पर्यटन आवेदन की प्रक्रिया ऑनलाइन की है। वाहनों के पंजीयन एवं चालक लाइसेंस क्यू आर कोड आधारित स्मार्ट कार्ड पर जारी किए जा रहे हैं। परिवहन कार्यालय आने जाने से बचत हेतु परिवहन सुविधा केंद्र खोले जा रहे हैं। तुम्हार सरकार तुम्हार द्वार की संकल्पना को साकार करने हेतु आर सी बुक तथा लाइसेंस की घर पहुंच सेवा स्पीड पोस्ट के माध्यम से की गई है, जिसके तहत अभी तक ग्यारह लाख इकतालीस हजार से अधिक दस्तावेज आवेदकों के घर में भेजे जा चुके हैं। अधोसंरचना विकास के लिए हमने परिणाम मूलक नजरिया अपनाया है, जिसके कारण सिंचाई क्षेत्र में बेहतर प्रबंधन से वार्षिक सिंचाई रकबा दस लाख नब्बे हजार हेक्टेयर से बढ़कर तेरह लाख अंठावन हजार हेक्टेयर हो गया है। जल जीवन मिशन के अंतर्गत राज्य के छप्पन लाख ग्रामीण परिवारों को घरेलू नल कनेक्शन के माध्यम से पचपन लीटर पानी प्रति व्यक्ति प्रतिदिन देने के लिए सितंबर दो हज़ार तेईस की समय सीमा तय की गई है और तेरह लाख आठ हजार नल कनेक्शन दिए जा चुके हैं। प्रदेश में चौबीस हजार करोड़ रुपए से अधिक की लागत से सड़क, पुल, पुलियों का निर्माण कराया जा रहा है। राज्य के विशेष जरूरतों के अनुरूप मुख्यमंत्री सड़क सुगम सड़क योजना में चार सौ पंचानवे करोड़ की लागत से सात सौ पैंतीस किलोमीटर सड़कें, एन डी बी लोन के माध्यम से तीन हजार पाँच सौ पैंतीस करोड़ रुपए की लागत से आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर सड़कें, आदिवासी बहुल एवं नक्सल प्रभावित क्षेत्र में एक हजार छः सौ सैंतीस करोड़ रुपए की लागत से दो हजार चार सौ अठहत्तर किलोमीटर की सड़कें, छत्तीसगढ़ सड़क अधोसंरचना विकास निगम द्वारा पाँच हजार पाँच सौ तीन करोड़ रुपए की लागत से तीन हजार एक सौ उनहत्तर किलोमीटर की सड़कें तथा जवाहर सेतु योजना के माध्यम से छह सौ बीस करोड़ रुपए की लागत से चौरानवे पुलों का निर्माण कराया जा रहा है। मैंने कहा था, प्रदेश में बिजली का उपभोग बढ़ाना हमारे प्राथमिकता होगी, ताकि बिजली हमारे प्रदेश में रोजगार, उद्यमता और जीवन स्तर उन्नयन का माध्यम बने। हमने हाफ बिजली बिल योजना के का वादा निभाया, जो अब अपने तीसरे वर्ष में प्रवेश कर चुकी है और इसके अंतर्गत इकतालीस लाख से अधिक उपभोक्ताओं को दो हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए की बचत हो चुकी है। आज मुझे यह कहते हुए खुशी है कि हमने वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस की सर्वाधिक मांग चार हज़ार छह सौ चालीस के मुकाबले पाँच हज़ार तीन सौ मेगावाट का उच्चतम स्तर छुआ है। कुशल प्रबंधन से विद्यमान बिजली घरों में उच्चतम उत्पादन हुआ और पारेषण तथा वितरण की बेहतर व्यवस्था में भी सफल हुए हैं। अब छत्तीसगढ़ एक सशक्त विद्युत प्रणाली वाला राज्य बन गया है, जिससे और अधिक सुदृढ़ करने के लिए हमने वर्ष दो हज़ार पच्चीस तक की कार्य योजना बनाकर कार्य प्रारंभ कर दिया है। भाइयों, बहनों और बच्चों, छत्तीसगढ़ की तासीर पर हम सबको गर्व होने के अनेक कारण हैं। एक ओर स्वतंत्रता संग्राम से लेकर देश की एकता और अखंडता की रक्षा के दौरान छत्तीसगढ़ महतारी के वीर सपूतों और सुपुत्रियों के पराक्रम के साथ ही उनकी सत्याग्रह के प्रति अटूट आस्था के दर्शन होते हैं, तो वहीं दूसरी ओर विशाल आदिवासी अंचल भी है, जिससे जिसने भगवान राम को मर्यादा पुरुषोत्तम बनाया था। भगवान राम की माता कौशल्या की जन्मभूमि का प्रताप भी हमारी धरती में समाया है। इसलिए हम राम वनगमन पर्यटन परिपथ का विकास कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ महतारी का चित्र जारी कर उसे समस्त सरकारी कार्यालयों में लगाने का निर्देश दिया है। अपनी माटी का मान बढ़ाने के लिए अक्षय तृतीया के दिन माटी पूजन अभियान की शुरुआत तथा श्रम दिवस के दिन बोरेवासी का सम्मान लौटाने की शुरुआत की गई। हरेली, तीजा पोरा, भक्त माता कर्मा जयंती, छेरछेरा पुन्नी, विश्व आदिवासी दिवस, छठ पूजा आदि को लोक पर्व के रूप में स्थापित कर हमने छत्तीसगढ़ी स्वाभिमान को नई ऊंचाई दी है। अब राज्य स्तरीय सम्मानों की सूची में देवदास बंजारे स्मृत पंथी नृत्य पुरस्कार और लाला जगदलपुरी साहित्य पुरस्कार को भी शामिल किया गया है। हमने विरासत में जो नक्सलवाद की समस्या मिली थी, उसके रोकथाम में मिल रही सफलता वास्तव में लोकतांत्रिक आस्थाओं की जीत है। इस जीत में विश्वास, विकास, सुरक्षा की बड़ी भूमिका है। हमने विगत साढ़े तीन वर्षों में सकारात्मक कदम उठाकर पुलिस और सुरक्षा बलों का मनो, मनोबल बढ़ाया है। वर्ष दो हज़ार अठारह में राज्य में पुलिस बल की संख्या पचहत्तर हज़ार एक सौ पच्चीस थी, जो अब बढ़कर अस्सी हज़ार एक सौ अट्ठाईस हो गई है। बस्तर फाइटर विशेष बल में दो हज़ार आठ सौ पदों पर स्थानीय युवाओं की भर्ती की जा रही है, जो सुरक्षा बलों को नई शक्ति प्रदान करेंगे। हमारे प्रशासन और आपदा मोचन बल की कुशलता और सक्षमता का प्रमाण जांजगीर चांपा जिले के ग्राम पीरीद में खुले बोरवेल में गिरे एक बच्चे को बचाव और बाढ़ में फंसे अड़सठ लोगों को सुरक्षित बचाने के दौरान भी दिखा है। लोकतंत्र में निर्वाचित जनप्रतिनिधियों की क्षमता वृद्धि से जन अपेक्षाओं की पूर्ति व विकास कार्यों का सीधा रिश्ता होता है। इसलिए हमने त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थाओं, नगरीय निकायों के पदाधिकारियों के मानदेय, वित्तीय अधिकारों में वृद्धि की है। साथ ही विधानसभा सदस्यों का वेतन और वित्तीय अधिकार भी हमने बढ़ाया है। मैं चाहूँगा कि समस्त जनप्रतिनिधि अधिक सक्रियता के साथ जन समस्याओं के निराकरण और प्रदेश की प्रगति में अपनी भागीदारी निभाएं। आपसी विकास, आपसी विश्वास, समन्वय, सद्भाव, एकता और समझदारी के बदौलत हम भारी चुनौतियों का मुकाबला भी पूरी क्षमता के साथ करेंगे। आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ से फिर एक नया सफ़र शुरू होगा, जो न्याय की हमारी विरासत के साथ आगे बढ़ेगा और गढ़बो नवा छत्तीसगढ़ का लक्ष्य पूरा करेगा। मुझे विश्वास है आपका सहयोग और आशीर्वाद बना रहेगा। स्वतंत्रता जिंदाबाद, लोकतंत्र जिंदाबाद, संविधान जिंदाबाद, छत्तीसगढ़ महतारी की जय। जय हिंद, जय हिंद।